हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल wizard classes पर। ठीक है, ये क्लास जो है एसटीईटी और bpsc teacher के लिए है, gk gs का ये क्लास है। तो पहला क्वेश्चन है, अच्छा इसका आंसर दिख गया, कोई बात नहीं। निम्नलिखित में से कौन भारत का जो है पहला पुर्तगाली वायसराय था? ठीक है, क्वेश्चन पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन जो है भारत का पहला पुर्तगाली वायसराय था। ऑप्शन ए है डियाज, ऑप्शन बी है Vasco da Gama, option C है डी अल्मीडा, ऑप्शन डी है अल्बुकर्क। तो दोस्तों भारत का पहला पुर्तगाली वायसराय जो था वो था डी अल्मीडा। ठीक है फ्रेंड्स, भारत का पहला पुर्तगाली वायसराय जो था वो था डी अल्मीडा। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, फ्रांसिस्को डी अल्मेडा 1505 में पहले पुर्तगाली वायसराय के रूप में और उसके बाद अल्बुकर्क एक नए वायसराय के रूप में 1509 में भारत आया था। ठीक है, तो फ्रांसिस्को डी अल्मीडा जो है वो 1505 में जो है भारत आया था और वो पहला वायसराय बना था, पुर्तगाली वायसराय, और उसके बाद जो है अल्बुकर्क बना था नया वायसराय 1509 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल की खाड़ी में चोरी के लिए आधार के रूप में हुगली का इस्तेमाल किसने किया? ठीक है, क्वेश्चन है बंगाल की खाड़ी में चोरी के लिए आधार के रूप में हुगली का इस्तेमाल किसने किया? ऑप्शन ए है डच, ऑप्शन बी है फ्रेंच, ऑप्शन सी है पुर्तगाली, ऑप्शन डी है अंग्रेज। तो दोस्तों इसका आंसर जो है वो हो जाएगा पुर्तगाली। ठीक है, तो बंगाल की खाड़ी में चोरी के लिए आधार के रूप में हुगली का इस्तेमाल जो किया था वो किया था पुर्तगाली ने। नेक्स्ट है, जिसे जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था। ठीक है, किसे जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था? ऑप्शन ए है अल्बुकर्क, ऑप्शन बी है Francisco de Almeida, option C है विलियम हॉकिंस, ऑप्शन डी है हेनरी द नेविगेटर। तो दोस्तों जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था विलियम हॉकिंस को। ठीक है दोस्तों, जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था विलियम हॉकिंस को। इसका डिस्कशन है, हॉकिंस अंग्रेज को जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था। ठीक है, तो हॉकिंस जो था उसको जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था। भारत में व्यापारिक कोठियां खोलने के प्रयास के अंतर्गत ब्रिटेन के सम्राट जेम्स प्रथम ने 1608 में कैप्टन हॉकिंस को अपने राजदूत के रूप में मुगल सम्राट जहांगीर के दरबार में भेजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ लगाई थी? अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री कहाँ लगाई थी? ऑप्शन ए है बॉम्बे, ऑप्शन बी है सूरत, ऑप्शन सी है हुगली, ऑप्शन डी है कलकत्ता। तो दोस्तों अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री जो है वो लगाई थी सूरत में। ठीक है फ्रेंड्स, अंग्रेजों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री जो है वो लगाई थी सूरत में। ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना पहला कारखाना सूरत में स्थापित किया। ओके, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना पहला कारखाना सूरत में स्थापित किया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मुगल शासक के समय में सर थॉमस रो भारत आया था? किस मुगल शासक के समय में जो है सर थॉमस रो भारत आया था? ऑप्शन ए है बाबर, ऑप्शन बी है अकबर, ऑप्शन सी है जहांगीर, ऑप्शन डी है शाहजहां। तो इसका आंसर हो जाएगा जहांगीर। ठीक है, तो जहांगीर के शासन के समय में जो है सर थॉमस रो भारत आया था। जहांगीर के शासन के समय में जो है सर थॉमस रो भारत आया था। मुगल सम्राट जहांगीर के शासनकाल में कैप्टन हॉकिंस और सर थॉमस रो भारत आए था आए थे। जहांगीर मुगल वंश के चौथे सम्राट थे। कैप्टन हॉकिंस ने अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रतिनिधित्व किया और 1609 में जहांगीर से मिलने से आ, मिलने के लिए आगरा गए। वर्ष 1615 में सर थॉमस रो से उनसे उनसे मुलाकात हुई। नेक्स्ट है, डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष पटना में अपना कारखाना स्थापित किया? डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने कंपनी ने किस वर्ष पटना में अपना कारखाना स्थापित किया? ऑप्शन ए है 1601, ऑप्शन बी है 1632, ऑप्शन सी है 1774, ऑप्शन डी है 1651। तो दोस्तों डच ईस्ट इंडिया कंपनी जो है पटना में जो है अपना कारखाना स्थापित किया था 1632 में। ठीक है friends, Dutch East India company जो है पटना में अपना कारखाना जो है स्थापित किया था 1632 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रथम कर्नाटक युद्ध का कौन सा तत्कालिक कारण था? निम्नलिखित में से प्रथम कर्नाटक युद्ध का जो है कौन सा तत्कालिक कारण था? ऑप्शन ए है कर्नाटक की राजगद्दी का मसला, ऑप्शन बी है अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच प्रतिद्वंद्विता, ऑप्शन सी है ऑस्ट्रिया की राजगद्दी की जंग, ऑप्शन डी है अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी जहाज़ों का अधिग्रहण। तो इसका आंसर होगा अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी जहाज़ों का अधिग्रहण। ठीक है, तो प्रथम कर्नाटक युद्ध का जो है तात्कालिक कारण था वो था अंग्रेजों द्वारा फ्रांसीसी जहाज़ों का अधिग्रहण। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1760 का प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध अंग्रेजों द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया था? 1760 का प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध जो है अंग्रेजों द्वारा किसके खिलाफ लड़ा गया? ऑप्शन ए है फ्रांस, ऑप्शन बी है स्पेन, ऑप्शन सी है मैसूर, ऑप्शन डी है कर्नाटक। तो दोस्तों 1760 का प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध जो है अंग्रेजों द्वारा फ्रांस के खिलाफ लड़ा गया था। ठीक है, 1760 का प्रसिद्ध वांडीवास का युद्ध जो है अंग्रेजों द्वारा फ्रांस के खिलाफ लड़ा गया था। इसका एक्सप्लेनेशन देखिए, वांडीवास की लड़ाई 1760 में भारत में फ्रांसीसी और ब्रिटिशी ब्रिटिशों के बीच हुई लड़ाई थी। इस लड़ाई यह लड़ाई फ्रांसीसी और ब्रिटिश औपनिवेशिक साम्राज्यों के बीच लड़े गई तीसरे कर्नाटक युद्ध का हिस्सा थी, जो स्वयं वैश्विक सात साल के युद्ध के का एक हिस्सा था। यह तमिलनाडु के वांदावसी में हुआ था। ठीक है, तो वांडीवास का युद्ध जो है तमिलनाडु में हुआ था और वांडीवास का युद्ध जो है ये फ्रांस के खिलाफ लड़ा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगालियों को सवाली के स्थान पर हराया था? निम्नलिखित में से किस अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगालियों को सवाली के स्थान पर हराया था? ऑप्शन ए है विलियम हॉकिंस, ऑप्शन बी है थॉमस बेस्ट, ऑप्शन सी है थॉमस रो, ऑप्शन डी है जोसिया चाइल्ड। तो दोस्तों इसका आंसर जो है वो हो जाएगा थॉमस बेस्ट। इसका आंसर जो है वो हो जाएगा थॉमस बेस्ट, यानी कि थॉमस बेस्ट ने पुर्तगालियों को सवाली के स्थान पर हराया था। इसका डिस्कशन देखिए, विलियम हॉकिंस एक व्यापारी था और ईस्ट इंडिया कंपनी का कर्मचारी था। वह भारत में जहांगीर के समय में आया था और 1608 ईस्वी से 1613 ईस्वी तक ठहरा। थॉमस बेस्ट ने पुर्तगालियों को सौली नामक स्थान पर 9 से 10 दिसंबर 1612 ईस्वी को पराजित किया था। यह सौली जो है सूरत के पास स्थित है। यह पुर्तगालियों के एक प्रमुख हार थी। थॉमस रो ने मुगल दरबार में सन 1615 में आया। सन 1619 ईस्वी में वह बादशाह का इस आशय का फरमान ले होकर फरमान होकर इंग्लैंड लौट गया कि मुगल दरबार में अंग्रेजों का इसी तरह स्वागत किया जाता रहेगा। ठीक है, तो याद रखना है थॉमस बेस्ट ने पुर्तगालियों को स्वाली स्थान पर हराया था। याद रखना है थॉमस बेस्ट ने पुर्तगालियों को स्वाली के स्थान पर हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस क्षेत्र की पहचान करें जहां से यूरोपवासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था। उस क्षेत्र की पहचान करें जहां से यूरोपवासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता है होता था। ऑप्शन ए है गुजरात, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है दक्षिणी भारत, ऑप्शन डी है असम। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बिहार। इसका आंसर हो जाएगा बिहार, यानी कि बिहार से जो है यूरोप वासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था। ठीक है, बिहार से जो है यूरोप वासियों को सर्वोत्तम सोरा और अफीम प्राप्त होता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? क्वेश्चन वही है, इससे बस घुमा करके दिया गया है। ठीक है, अंग्रेजी शासनकाल में भारत का कौन सा क्षेत्र जो है अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन बी है बिहार, ऑप्शन सी है गुजरात, ऑप्शन डी है असम। तो दोस्तों इसका आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन बी बिहार। ठीक है, इसका आंसर जो है हो जाएगा ऑप्शन बी बिहार। ठीक है, यानी कि अंग्रेजी शासनकाल में जो है भारत का बिहार का क्षेत्र जो है वो अफीम उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। ठीक है, अंग्रेजी शासन के दौरान बिहार अफीम की खेती के लिए प्रसिद्ध था तथा इसका व्यापार ब्रिटिश सरकार द्वारा पड़ोसी देशों में किया जाता था। ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आप लोग आंसर कमेंट सेक्शन में दें। एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं हम। क्वेश्चन है, इलाहाबाद की संधि के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किसे बनाया था?
इलाहाबाद की संधि के बाद जो है रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किसे बनाया था? ठीक है, और साथ में बिहार के लिए जो है उपदीवान किसे बनाया था? इस दोनों क्वेश्चन का जो है आप लोग को आंसर कमेंट सेक्शन में करें। चलिए तो हम आज का सेशन एंड करते हैं, फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों जो भी हमारे चैनल पे नए हैं वो लोग चैनल को कर लेंगे सब्सक्राइब, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन जो है आप सभी को मिलता रहे। Okay friends, thank you everyone.